अस्सलामुअलैकुम। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे neuroanatomy of midbrain. Previous videos के अंदर हमने डिस्कस किया था neuroanatomy of pons and medulla oblongata. इस वीडियो को देखने से पहले उन वीडियोस को ज़रूर देख लें ताकि इस वीडियो को समझने में आसानी हो। MID BRAIN बेसिकली पार्ट है BRAINSTEM का। BRAINSTEM के तीन पार्ट्स होते हैं, MID BRAIN, pons और मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। और MID BRAIN शॉर्टेस्ट पार्ट होता है BRAINSTEM का, इसकी लेंथ होती है about two centimetre. So midbrain is the shortest part of brainstem और इसकी लेंथ है अबाउट टू सेंटीमीटर। MID BRAIN की NEUROANATOMY को हम डिस्कस करते हैं under two main headings, internal features of the midbrain and external features of midbrain. तो पहले हम डिस्कस करेंगे external features of the midbrain को। External features of midbrain को अगेन हम स्टडी करते हैं under two main headings, external features on the ventral aspect, यानी अगर हम वेंट्रली देखते हैं MID BRAIN को तो हमें कौन से फीचर्स नज़र आते हैं, और external features on the dorsal aspect means कि अगर हम डॉर्सली MID BRAIN को व्यू करते हैं, देखते हैं, तो हमें कौन से फीचर्स डॉर्सली नज़र आते हैं। तो पहले हम डिस्कस करेंगे external features of midbrain on ventral aspect. Ventrally अगर हम देखें तो हमें वेंट्रली यहाँ पर दो स्टॉक नज़र आ रही हैं। इन स्टॉक को हम कहते हैं cerebral peduncles. Cerebral peduncle basically ये cerebral peduncles क्या होते हैं कि जो असेंडिंग fibers हैं, सेंसरी fibers जो सेरिब्रल कॉर्टेक्स के रन कर रहे होते हैं और डिसेंडिंग फाइबर जो सेरिब्रल कॉर्टेक्स से आ रहे होते हैं, तो वो यहाँ पर स्टॉक बना लेते हैं MID BRAIN के ऊपर, MID BRAIN के वेंट्रल साइड के ऊपर, और स्टॉक और इनको हम कहते हैं cerebral peduncles. तो मोस्ट ऑफ द जो वेंट्रल पार्ट होता है MID BRAIN का वो formed by these cerebral peduncles, जिसके अंदर रन कर रहे हैं असेंडिंग और डिसेंडिंग fibers ऑफ फाइबर्स जो कि सेरिब्रल कॉर्टेक्स तक जा रहे हैं असेंडिंग fibers, और डिसेंडिंग फाइबर जो सेरिब्रल कॉर्टेक्स से आ रहे हैं। So most of the ventral part of midbrain is formed by these cerebral peduncles. और ये cerebral peduncles कॉरुगेटेड होते हैं, मींस यहाँ पर इस तरह से ग्रूव्स प्रेजेंट होते हैं इस पेडंकल्स के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर जो fibers रन कर रहे होते हैं वो यहाँ पे ग्रूव की फॉर्मेशन करा देते हैं पेडंकल्स के ऊपर, तो ये कॉरुगेटेड होते हैं cerebral peduncles, इसके ऊपर ग्रूव्स प्रेजेंट होते हैं इस तरह लॉन्गिट्यूडनली। अगर हम देखते हैं सेरिब्रल, दो cerebral peduncles होते हैं, दो cerebral peduncles के दरमियान की जो स्पेस होती है, इस स्पेस को हम कहते हैं इंटरपेडंकुलर फोसा। ये जो स्पेस है between the these two cerebral peduncles, इस स्पेस को हम कहते हैं interpeduncular fossa, interpeduncular interpeduncular fossa. अगर हम देखते हैं वेंट्रली MID BRAIN को तो कौन से स्ट्रक्चर्स होते हैं जो वेंट्रली हमें दिखते हैं, MID BRAIN को क्रॉस कर रहे होते हैं, वेंट्रल एस्पेक्ट के ऊपर प्रेजेंट होते हैं MID BRAIN के, तो तीन मेन स्ट्रक्चर्स होते हैं, तीन मेन इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स हैं जो कि प्रेजेंट होते हैं वेंट्रल एस्पेक्ट MID BRAIN के ऊपर। ठीक है, अगर हम सबसे पहले देखते हैं, ये हमारे पास ऑप्टिक नर्व होती हैं जो कि ऑप्टिक ट्रैक्ट बनाती हैं। तो सबसे पहले अगर हम देखें नंबर वन स्ट्रक्चर जो ventral aspect of midbrain के ऊपर प्रेजेंट होगा वो है ऑप्टिक ट्रैक्ट।
ऑप्टिक सुपीरियर टू इंफीरियर हम जा रहे हैं तो सबसे पहले हमें ऑप्टिक ट्रैक्ट मिलता है। उसके अलावा अगर हम एक चीज़ याद करें तो pons के अंदर हमने डिस्कस किया था कि pons के अंदर बेसिलर ग्रूव प्रेजेंट होता है जिसके अंदर बेसिलर आर्टरी रन करती है। तो बेसिलर आर्टरी रन करती है और सुपीरियर बॉर्डर ऑफ pons के ऊपर बेसिलर आर्टरी एक ब्रांच देती है जिसे हम कहते हैं posterior superior cerebellar artery, superior cerebellar artery. Superior border of pons के ऊपर बेसिलर आर्टरी एक ब्रांच, दो ब्रांचेस देती है और midbrain के ऊपर आकर बेसिलर आर्टरी बाइफर्केट हो जाती है दो ब्रांचेस के अंदर और इनको हम कहते हैं पोस्टीरियर सेरिब्रल आर्टरी। सो यहाँ पर अगर हम देखें दूसरा स्ट्रक्चर हमें मिलता है मेन स्ट्रक्चर्स वेंट्रल एस्पेक्ट के ऊपर। अगर हम सुपीरियर टू इंफीरियर जा रहे हैं, सबसे पहले ऑप्टिक ट्रैक्ट है, उसके बाद पोस्टीरियर सेरिब्रल आर्टरी और उसके बाद इंफीरियरली अगर हम देखें तो हमें मिलती है सुपीरियर सेरिबेलार आर्टरी। तो ये तीन इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि वेंट्रली हमें नज़र आ रहे होते हैं on the ventral aspect of mid brain के ऊपर। उसके अलावा अगर हम क्रेनियल नर्व को याद करें तो हमने डिस्कस किया था कि क्रेनियल नर्व्स अराइज करती हैं मोस्टली जो फर्स्ट और सेकंड के अलावा सारी क्रेनियल नर्व BRAINSTEM से अराइज हो रही थी। तो थ्री और फोर क्रेनियल नर्व अराइज होती है midbrain से, five six seven eight from the pons, nine five six seven eight ठीक है, ninth tenth eleventh and twelfth from the medulla oblongata. तो थर्ड और फोर्थ अराइज होगी from the from the mid brain. और हमने एक और चीज़ डिस्कस की थी कि सारी जो क्रेनियल नर्व्स होती हैं वो अराइज करती हैं ventral aspect of brainstem के, सिर्फ एक के अलावा, और वो कौन सी थी? फोर्थ क्रेनियल नर्व जो कि ट्रॉक्लियर नर्व थी। तो midbrain के अंदर हमें फोर्थ क्रेनियल नर्व भी मिलेगी। तो ये दो नर्व्स ग्रीन के अंदर ड्रॉ की हुई हैं, तो इसमें से फोर्थ कौन सी होगी? तो जो मीडियली है ये वाली ग्रीन, ये है थर्ड क्रेनियल नर्व, और ये वाली जो लेटरली है हमारे पास वो है फोर्थ क्रेनियल नर्व, क्योंकि fourth cranial nerve basically arise करती है डोर्सल एस्पेक्ट से, वो लेटरली मूव करती है, उसके बाद वेंट्रल एस्पेक्ट के ऊपर आ रही होती है। तो this one is the fourth और ये हमारे पास थर्ड क्रेनियल नर्व है। तो यहाँ पे अगर हम देखें, अगर रिलेशन देखें क्रेनियल नर्व थ्री और फोर क्रेनियल नर्व का विद द आर्टरीज, तो हम देखते हैं कि between the posterior cerebral artery and superior cerebellar artery three और फोर क्रेनियल नर्व प्रेजेंट होती हैं। सो ये फीचर्स होते हैं mostly on the ventral aspect. अभी हम डिस्कस करेंगे features on the dorsal aspect के ऊपर। डोर्सली अगर हम midbrain को देखते हैं तो हमें four rounded colliculi, four rounded structures नज़र आते हैं जिन्हें हम कॉलिकुलाई कहते हैं, ठीक है, जिन्हें हम कॉलिकुलाई कह रहे हैं। जो सुपीरियर स्ट्रक्चर्स हैं, सुपीरियर दो राउंडेड स्ट्रक्चर्स होते हैं, इन्हें हम कहते हैं सुपीरियर कॉलिकुलस, और जो इन्फीरियरली दो राउंडेड स्ट्रक्चर्स हैं इन्हें हम कहते हैं इंफीरियर कॉलिकुलस, ठीक है, superior colliculus and inferior colliculus. ये जो सुपीरियर कॉलिकुलस और इंफीरियर कॉलिकुलस, इन चारों को मिलाकर हम एक कॉम्प्लेक्स का नाम देते हैं जिसे हम कहते हैं कॉर्पोरा क्वाड्रीजेमिना, ठीक, इन चारों को मिला के हम कहते हैं कॉर्पोरा क्वाड्रीजेमिना, ठीक है। इन चारों को स्ट्रक्चर्स को मिला के सुपीरियर कॉलिकुलस और इंफीरियर कॉलिकुलस को मिलाकर एक कॉम्प्लेक्स बन जाता है जिसे हम कहते हैं कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना। सुपीरियर कॉलिकु बेसिकली ये सारे जो कॉलिकुलस हैं चारों, ये एक दूसरे से सेपरेट है बाय सल्कस, जिसे हम कहते हैं क्रूसीफॉर्म सल्कस। इस तरीके से सल्कस रन कर रहा होता है, मीन्स ऐसे और इस तरीके से, और इस सल्कस को हम कह रहे हैं क्रूसीफॉर्म सल्कस क्योंकि ये एक क्रिश्चियन की जो क्रॉस होता है बिल्कुल उसी तरीके से ये सल्कस है, तो इस सल्कस को हम कहते हैं क्रूसीफॉर्म सल्कस। अगर हम क्रूसीफॉर्म सल्कस का ये वर्टिकल लिम्ब देखें, this one is the vertical limb, ठीक है, ये वर्टिकल लिम्ब सुपीरियरली अगर हम देखें एंड करता है एट पाइनियल ग्लैंड के ऊपर। पाइनियल ग्लैंड बेसिकली हमें पता है पार्ट है एपिथैलेमस का। और अगर हम इंफीरियर साइड पर देखें, ये जो हमारे पास वर्टिकल लिम्ब है क्रूसीफॉर्म सल्कस का, ये एंड करता है एट the frenulum villi पे, फ्रेनुलम विलाय। और ये पार्ट होता है सुपीरियर मेडलरी वेलम का, जो कि हमारे पास रूफ बना रहा होता है fourth ventricle की। तो इंफीरियरली एंड करता है एट फ्रेनुलम विलाय और सुपीरियरली एंड करता है एट पाइनियल ग्लैंड के ऊपर। ये जो वर्टिकल लिम्ब है क्रूसीफॉर्म सल्कस का। अगर हम सुपीरियर कॉलिकुलस को देखें तो सुपीरियर कॉलिकुलस से यहाँ पर एक ब्रांच निकल रही होती है, एक स्टॉक है जो कि कनेक्ट कर रहा है सुपीरियर कॉलिकुलस को आगे जाके थैलेमस के साथ। ये जो इस स्ट्रक्चर को हम कहते हैं, इस लिम्ब को हम कहते हैं superior brachium, superior brachium. So ये हमारे पास है सुपीरियर ब्रैकियम और इंफीरियर कॉलिकुलस से एक ब्रांच निकल रही है, एक स्टॉक है जो लिम्ब है जो कनेक्ट कर रहा है इंफीरियर इंफीरियर कॉलिकुलस को विद the thalamus, और इसको हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं इंफीरियर ब्रैकियम। ब्रैकियम मीन्स होता है लिम्ब, तो inferior brachium and superior brachium. तो अगर हमें फंक्शंस का पता हो तो superior colliculus mostly function, mostly इसका फंक्शन होता है विजुअल पाथवे से, ठीक है, विजन से हमारी पाथ इसका फंक्शन होता है सुपीरियर कॉलिकुलस का। और जो आ, हमारा इंफीरियर कॉलिकुलस होते हैं रिलेटेड होते हैं हमारे ऑडिटरी पाथवे से, जो हमारी साउंड का पाथवे ऑडिटरी पाथवे, उससे रिलेटेड होते हैं इंफीरियर कॉलिकुलस। तो जो भी इंफॉर्मेशन आ रही होती है इनके पास, ये इन्फॉर्मेशन को आगे थैलेमस तक भेज रहे होते हैं थ्रू this superior और इंफीरियर ब्रैकियम के साथ, ठीक है। तो सुपीरियर कॉलिकुलस को कनेक्ट कर रहा है सुपीरियर ब्रैकियम विद this, यहाँ पर एक थैलेमस के अंदर स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसे हम कहते हैं लेटरल जेनिकुलेट बॉडी, ठीक है। सुपीरियर कॉलिकुलस कनेक्ट है with the lateral geniculate body और इंफीरियर कॉलिकुलस कनेक्ट है थ्रू यहाँ पे इंफीरियर ब्रैकियम के साथ, और इंफीरियर ब्रैकियम कनेक्ट कर रहा है इंफीरियर कॉलिकुलस को, इंफीरियर कॉलिकुलस को with the medial geniculate body. So superior colliculus visual pathway से रिलेटेड है, इंफीरियर कॉलिकुलस ऑडिटरी पाथवे से रिलेटेड है, और ये कनेक्ट है with the lateral geniculate body and medial geniculate body. Mostly confuse हो जाते हैं हम कि कौन सा कॉलिकुलस कौन सी जेनिकुलेट बॉडी के साथ अटैच है, और ये जेनिकुलेट बॉडी पार्ट होते हैं थैलेमस के। तो इसको हम इस तरीके से याद कर सकते हैं कि सुपीरियर कॉलिकुलस हमें याद है कि विजुअल पाथवे से रिलेटेड है, तो एल फॉर लाइट, ठीक है, visual pathway L for light, तो लेटरल जेनिकुलेट बॉडी। और inferior colliculus auditory, auditory pathway से रिलेटेड है, तो हम M for music, so inferior colliculus is connected to medial geniculate body. तो इसको हम इस तरीके से याद कर सकते हैं। So these are the features which we see on the dorsal aspect of the midbrain. So ये हम external features है जो हमने वेंट्रल एस्पेक्ट के ऊपर देखे और डोर्सल एस्पेक्ट के ऊपर देखे। अब हम डिस्कस करते हैं midbrain को इंटरनल फीचर्स को। लेकिन इंटरनल फीचर्स को डिस्कस करने से पहले हम midbrain के देखते हैं कि midbrain को हम किस तरीके से डिफरेंट पार्ट्स के अंदर डिवाइड कर देते हैं। अगर हम midbrain में एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करें midbrain की at the level of cerebral aqueduct, basically क्या होता है cerebral aqueduct कि हमारा जो ब्रेन है इसके अंदर डिफरेंट कैविटीज़ प्रेजेंट होती हैं, जै-, जैसे कि, अ, वेंट्रिकल्स प्रेजेंट होते हैं जिनके अंदर CSF रन कर रहा होता है। तो अगर हम से-, दो सेरिब्रल हेमिस्फेयर्स के दरमियान देखें, देखते हैं तो लेटरल वेंट्रिकल प्रेजेंट होते हैं, फर्स्ट और सेकंड वेंट्रिकल्स को हम लेटरल वेंट्रिकल भी कहते हैं। लेटरल वेंट्रिकल के बाद अगर हम थ-, थैलेमस में देखें, राइट और लेफ्ट थैलेमस के दरमियान third ventricle प्रेजेंट होता है, और third ventricle के बाद brainstem और cerebellum के दरमियान fourth ventricle प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि third ventricle और fourth ventricle के दरमियान एक कैब-, एक डक्ट होती है, एक ट्यूब होती है जो, जो CSF को ड्रेन करती है from third ventricle to fourth ventricle. उस डक्ट को हम कहते हैं cerebral aqueduct या aqueduct ऑफ सिल्वियस। तो जब इंटरनल फीचर्स हम पढ़ते हैं midbrain के तो हमें वहाँ पर एक डक्ट मिलती है जिसे हम कहते हैं cerebral aqueduct, क्योंकि midbrain से वो गुजर कर fourth ventricle के वो रन कर, अ, CSF ड्रेन कर रही होती है from third to fourth ventricle. तो यहाँ पर हमें cerebral aqueduct मिडल के अंदर मिलेगी इंटरनल फीचर्स के अंदर। अगर हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करें at the level of cerebral aqueduct, तो ये midbrain को डिवाइड कर देती है दो रीजन्स के अंदर। पोस्टीरियर स्मॉलर रीजन है टेक्टल, टेक्टल रीजन, टेक्टम के अंदर, इसको हम कहते हैं टेक्टम, और एंटीरियर जो लार्जर रीजन है उसे हम कहते हैं cerebral peduncle. Cerebral peduncle मैंने यहाँ बात की थी कि एंटीरियर रीजन है midbrain का mostly is formed by cerebral peduncle, so anteriorly cerebral peduncle. Again हम cerebral peduncle तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइड हुआ होता है। Cerebral peduncle अगेन हम डिवाइड कर रहे हैं cerebral peduncle को तीन पार्ट्स के अंदर। ये वाला जो पार्ट है anterior to the cerebral aqueduct, यहाँ से लेके यहाँ तक, इस पार्ट को हम कहते हैं tegmentum. Tegmentum tegmentum के बाद ये पिगमेंटेड रीजन है, इसको हम कहते हैं सबस्टेंशिया नाइग्रा, सबस्टेंशिया नाइग्रा। और सबस्टेंशिया नाइग्रा के बाद मोस्ट वेंट्रल पोर्शन है ये वाला जो, इस पोर्शन को हम कहते हैं crus cerebri, तो crus cerebri क्या होता है बेसिकली, जो हमारा cerebral peduncles है, पेडंकल है, इसका जो मोस्ट एंटीरियर पोर्शन है उसे हम कह रहे हैं crus cerebri. और cerebral peduncle में की मैंने बात की थी कि उसमें असेंडिंग फाइबर यानी सेंसरी और मोटर दोनों फाइबर्स होते हैं, लेकिन crus cerebri most ventral part होता है इसका हमारे पास cerebral peduncle का, और इसके अंदर सिर्फ मोटर fibers रन कर रहे होते हैं। कॉर्टेक्स के, कॉर्टेक्स से जो मोटर fibers रन कर रहे होते हैं वो रन करते हैं most ventral portion of cerebral peduncle का, और उसे हम कहते हैं crus cerebri. इसके अंदर सारे मोटर fibers रन करते हैं। तो ये crus cerebri, तो इस तरीके से हम डिवाइड करते हैं midbrain को डिफरेंट रीजन्स के अंदर, ठीक है। और इसके अंदर अगर हम देखें सब्सटेंशिया नाइग्रा और crus cerebri होते हैं वो throughout the midbrain same होते हैं। मीन्स अगर मैं किसी भी लेवल के ऊपर कट कर कर देखता हूँ midbrain को और मैं स्ट्रक्चर्स देखता हूँ तो crus cerebri और सब्सटेंशिया नाइग्रा सेम होंगे, मैं किसी भी लेवल पर अगर कट करके देख लूँ। लेकिन टेक्टम रीजन और tegmentum रीजन डिफर करते हैं एट द डिफरेंट लेवल्स। तो पहले हम डिस्कस कर लेते हैं सब्सटेंशिया नाइग्रा और crus cerebri को, जो कि सेम है throughout the, throughout the midbrain. उसके बाद हम डिस्कस करेंगे टेक्टम और tegmentum को at different levels of midbrain. Substantia nigra को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं बेसिकली tegmentum और crus cerebri के दरमियान सब्सटेंशिया नाइग्रा प्रेजेंट होता है। अगर हम इसका सब्सटेंशिया नाइग्रा का स्ट्रक्चर देखें तो वेंट्रली हम देखें तो स्पाइक्स प्रेजेंट होती हैं इसकी, जो कि प्रोट्रूड कर रही हैं इनटू the crus cerebri. Dorsally देखें तो एक कॉन्केव स्ट्रक्चर है, बिल्कुल स्मूथ कॉन्केव स्ट्रक्चर बना हुआ है। मीडियली थोड़ा सा वाइडर होता है, लेकिन अगर हम लेटरली देखेंगे सब्सटेंशिया नाइग्रा टेपर्ड एंड है इसके। और सब्सटेंशिया नाइग्रा अपेयर होता है ब्लैक, नाइग्रा का मीन्स होता है ब्लैक, तो ये ब्लैक अपेयर इसलिए होता है कि यहाँ पर प्रेजेंट होता है मेलानिन और आयरन। आयरन और मेलानिन की हाई हाई कंसंट्रेशन की वजह से यहाँ ये पिगमेंटेड होता है और ये ब्लैक अपेयर होता है इमेजेस के अंदर, तो इसलिए इसको हम कहते हैं सब्सटेंशिया नाइग्रा। और यहाँ पर प्रोडक्शन होती है एक हार्मोन की जिसे हम कहते हैं डोपामीन। तो डोपामीन की प्रोडक्शन होती है सब्सटेंशिया नाइग्रा के ऊपर, और डोपामीन प्रोड्यूस करवा कर ये ट्रांसपोर्ट करता है न्यूरॉन्स के ज़रिए डोपामीन को टू the basal ganglia के पास। और बेजल गैंग्लिया के पास जो डोपामीन जा रहा होता है थ्रू अ पाथवे जिसे हम कहते हैं nigrostriate pathway, nigrostriate pathway. Nigrostriate pathway के ज़रिए डोपामीन ट्रेवल करता है from substantia nigra to the basal ganglia. और अगर किसी भी बीमारी की वजह से, डिजीज़ की वजह से अगर डीजनरेशन हो जाती है न्यूरॉन्स ऑफ सब्सटेंशिया नाइग्रा की, तो डोपामीन की प्रोडक्शन नहीं होगी, लो हो जाएगा डोपामीन बॉडी के अंदर, और इस लो डोपामीन की वजह से एक डिजीज़ हो जाता है हमें जिसे हम कहते हैं पार्किंसन। तो पार्किंसन रिलेटेड होता है सब्सटेंशिया नाइग्रा से। अगर डीजनरेशन होती है न्यूरॉन्स की सब्सटेंशिया नाइग्रा में तो पार्किंसन हो जाता है पेशेंट्स को। सो सब्सटेंशिया नाइग्रा और throughout the midbrain यही स्ट्रक्चर होता है, यही कोई चेंजेस नहीं आती, मेलानिन प्रेजेंट होता है, आयरन प्रेजेंट होता है और डोपामिन की प्रोडक्शन हो रही होती है throughout the midbrain substantia nigra के अंदर।
Crus cerebri की हमने बात की तो मोटर fibers रन कर रहे होते हैं क्रस सेरिब्राई के अंदर कॉर्टेक्स के। तो क्रस सेरिब्राई को हम तीन पोर्शंस के अंदर डिवाइड कर देते हैं, मिडल टू थर्ड पोर्शन, उसके बाद lateral portion and medial portion. ठीक है, this one is the middle two third portion. Middle two two third portion के अंदर बेसिकली कॉर्टिको स्पाइनल और कॉर्टिको बल्बर ट्रैक्ट के fibers रन करते हैं। तो मिडल के अंदर हमारे पास कॉर्टिको स्पाइनल और कॉर्टिको बल्बर ट्रैक्ट के फाइबर रन करते हैं। कॉर्टिको स्पाइनल ट्रैक्ट जो कि इन्फॉर्मेशन लेके spinal cord तक जाएगा और कॉर्टिको बल्बर ट्रैक्ट जो कि साइनेप्स करेगा motor nuclei of cranial nerves के साथ, brainstem के अंदर, मेडुला के अंदर, pons के अंदर जो क्रेनियल नर्व nuclei प्रेजेंट है उनके साथ बल्बर ट्रैक्ट साइनेप्स करता है और ये इनिशिएट कराते हैं वॉलंटरी मूवमेंट्स को। तो इसके fibers रन कर रहे होते हैं मिडल टू थर्ड रीजन के अंदर। अगर हम मीडियल देखें, मीडियल पोर्शन के अंदर एक fibers रन कर रहे होते हैं जिन्हें हम कहते हैं frontopontine fibers. Frontopontine fibers, frontopontine fibers basically frontal cortex से जो fibers अराइज होकर pons तक आ रहे हैं और पोंटाइन nuclei के साथ साइनेप्स कर रहे हैं, उन fibers को हम कहते हैं फ्रंटोपोंटाइन fibers और ये रन कर रहे हैं medial side of crus cerebri के अंदर। अगर हम लेटरली देखें, लेटरली तीन तरह के फाइबर रन कर रहे होते हैं, इसको हम ऐसे याद कर सकते हैं P O T pot. P for parietal cortex यानी पैराइटल लॉब से जो पैराइटल कॉर्टेक्स से जो फाइबर आ रहे हैं, O for occipital lobe, occipital cortex से जो फाइबर आ रहे हैं, and T for temporal lobe, temporal cortex से जो fibers आ रहे हैं। तो parieto parietopontine fibers, occipitopontine fibers and temporopontine fibers ये रन करते हैं on the lateral aspect of crus cerebri. तो ये तीन तरह के fibers होते हैं जो कि रन कर रहे होते हैं मीडियल साइड पर, मिडल टू थर्ड और लेटरल साइड के ऊपर क्रस सेरिब्राई के अंदर। तो ये जो वाले जो पोर्शंस होते हैं, ये जो स्ट्रक्चर्स हैं सब्सटेंशिया नाइग्रा और क्रस सेरिब्राई, ये सेम होंगे throughout the mid brain. अब हम डिस्कस करते हैं टेक्टम और tegmentum रीजन को, ठीक है, midbrain के जो कि डिफर करते हैं डिफरेंट लेवल्स, और हम इसको डिस्कस करते हैं दो लेवल्स के ऊपर। पहला at the level of inferior colliculus और दूसरा at the level of superior colliculus. तो पहले हम डिस्कस करेंगे at the level of inferior colliculus. अच्छा, क्रेनियल नर्व nuclei basically three और फोर अराइज हो रहे थे midbrain से, तो थर्ड क्रेनियल नर्व हमें मिलती है at the level of superior colliculus के ऊपर, ठीक है, और फोर्थ क्रेनियल नर्व हमें मिलती है at the level of inferior colliculus. इसके अलावा भी कोई नर्व होती है जो कि हमें मिलती है throughout the brain stem, जो हम डिस्कस कर चुके हैं, उसे हम कहते हैं trigeminal nerve. Trigeminal nerve throughout उसके nuclei एक्सटेंड करते हैं थ्रू आउट द brainstem, तो उसे हमने मेडुला में भी पढ़ा था, pons में भी पढ़ा था, तो यहाँ पर भी इन दोनों के अलावा भी एक नर्व न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है जिसे हम कहते हैं trigeminal nerve. Trigeminal nerve basically इसका उसके न्यूक्लियस होते हैं जो ट्राइजेमिनल नर्व के, उसका इस तरह से स्ट्रक्चर होता है।
या ये हमारे पास principal sensory nucleus trigeminal nerve का, ये मीजनसेफेलिक न्यूक्लियस, यहाँ पर हमारे पास स्पाइनल न्यूक्लियस ऑफ ट्राइजेमिनल और ये मोटर न्यूक्लियस ऑफ ट्राइजेमिनल। तो ट्राइजेमिनल नर्व है उसके न्यूक्लियस एक्सटेंड करते हैं throughout the brain stem. तो post, principal sensory nucleus mostly pons में मिलता है हमें, सेंसरी, स्पाइनल न्यूक्लियस हमें मोस्टली मेडुला में प्रेजेंट होता है, और जो मीजनसेफेलिक न्यूक्लियस है वो यहाँ पर हमें MID BRAIN के अंदर मिलेगा। तो mesencephalic nucleus fifth cranial nerve का भी हमें यहाँ मिलेगा। तो अभी हम डिस्कस करते हैं, सबसे पहले हम देखेंगे इंफीरियर कॉलिकुलस के लेवल पर, ठीक है। इंफीरियर कॉलिकुलस पे लेवल पे हम देखते हैं कि सबसे पहले हम ग्रे मैटर को देखेंगे कि कौन सा ग्रे मैटर प्रेजेंट होता है at the level of inferior colliculus. सबसे पहले अगर हम मिड के अंदर देखें, ये हमारे पास cerebral aqueduct है, ठीक है, aqueduct. Cerebral aqueduct के साइड के अंदर लेटरली दो न्यूक्लियस प्रेजेंट है, एक यहाँ पर एक यहाँ पर। ये बेसिकली न्यूक्लियस है मीजनसेफेलिक न्यूक्लियस, ठीक है, mesencephalic nucleus of trigeminal nerve, mesencephalic nucleus of trigeminal nerve fifth cranial nerve के। बेसिकली इसका फंक्शन क्या होता है कि ये पैरा, जो हमारे पैरासिम्पैथेटिक इंफॉर्मेशन होती है, ट्राइजेमिनल नर्व हमें पता है कि मोस्टली सेंसरी इनर्वेशन देती है फेस को। तो फेस के जो मसल्स हैं, facial muscles, ocular muscles, mastication के मसल्स, उनकी जो, अ, पैरासिम्प, उनकी जो हमारे पास प्रोप्रियोसेप्टिव इंफॉर्मेशन होती है, प्रोप्रियोसेप्शन इंफॉर्मेशन मसल्स की जो फेशियल मसल्स की है वो जारी होती है इस मीजनसेफेलिक न्यूक्लियस के पास। तो ये रिसीव करता है information of proprioception from the facial muscle से। सो मीजनसेफेलिक न्यूक्लियस यहाँ पर प्रेजेंट है cerebral aqueduct के लेटरल साइड के ऊपर। cerebral aqueduct के एंटीरियर साइड के ऊपर दो न्यूक्लियसेस प्रेजेंट हैं और ये न्यूक्लियस हैं फोर्थ क्रेनियल नर्व के, ठीक है, फोर्थ क्रेनियल नर्व के या ट्रॉक्लियर नर्व के। अच्छा, ट्रॉक्लियर नर्व को हमें पता है कि डॉर्सली अराइज होती है। ट्रॉक्लियर नर्व सिर्फ एक वाहिद क्रेनियल नर्व है जो कि डॉर्सली अराइज होती है brainstem के अंदर। तो यहाँ पर देखें, यहाँ से अराइज होती है, ये डेक्यूसेट करती है अपोजिट साइड के ऊपर, यानी लेफ्ट वाली राइट पे चली गई और राइट वाली लेफ्ट पर आ गई। फिर पोस्टीरियर साइड के ऊपर डेक्यूसेट करके लेटरली मूव करते हैं, उसके बाद एंटीरियरली आ जाते हैं। जैसे कि हमने वेंट्रल फीचर्स पढ़ रहे थे तो उसके अंदर हमने देखा था कि लेटरली साइड से एंटीरियर साइड के ऊपर मूव कर रही होती है fourth cranial nerve. So fourth cranial nerve arise होती है यहाँ पे। उसके अलावा अगर हम देखें तो हम at the level of inferior colliculus पढ़ रहे हैं, तो इंफीरियर कॉलिकुलस भी मास होता है ग्रे मैटर का, और इंफीरियर कॉलिकुलस रिलेटेड होता है ऑडिटरी पाथवे से। और इंफीरियर कॉलिकुलस को हमने डिस्कस किया था कि कनेक्ट है इंफीरियर ब्रैकियम के through medial, medial middle medial geniculate body के साथ। सो, यहाँ पर हमें इंफीरियर कॉलिकुलस मिलेगा। इंफीरियर कॉलिकुलस के बिल्कुल साथ यहाँ पर एक लेमनिस्कस प्रेजेंट है। इस लेमनिस्कस को हम कहते हैं लेटरल लेमनिस्कस। अगर pons याद हो, pons के अंदर हमने डिस्कस किया था कि कॉक्लियर नर्व के nuclei होते हैं, वहाँ से कुछ fibers डेक्यूसेट करते हैं अपोजिट साइड की तरफ और वो ट्रेपिजॉइड बॉडी बनाते हैं, और ट्रेपिजॉइड बॉडी से जो fibers असेंड कर रहे होते हैं, ठीक है, उन fibers को हमने कहा था कि वो लेटरल न्यूक्लियस, लेटरल लेमनिस्कस होते हैं।
तो लेटरल लेमनिस्कस यहाँ पर आकर एंड कर जाते हैं इंफीरियर कॉलिकुलस के लेवल पर इंफीरियर कॉलिकुलस के साथ। सो कॉक्लियर नर्व के डेक्यूसेटिंग फाइबर्स ट्रेपिजॉइड बॉडी बनाएंगे, ट्रेपिजॉइड बॉडी से फाइबर असेंड कर रहे हैं जिन्हें हम कहते हैं लेटरल लेमनिस्कस, और लेटरल लेमनिस्कस एंड कर जाएगा एट द, ठीक है, ये हमारे पास आ गया लेटरल लेमनिस्कस जो कि एंड कर जाएगा at the at inferior colliculus. इसके बाद हम सुपीरियर कॉलिकुलस पढ़ेंगे तो वहाँ लेटरल लेमनिस्कस नहीं पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ पर वो एंड हो चुका है। ठीक है, यहाँ पर हमें ये मिल जाता है। इसके अलावा reticular formation, reticular formation throughout the brain stem हमें मिलती है, हम चाहे pons को पढ़ें, मेडुला को पढ़ें या MID BRAIN को पढ़ें। मिडल के अंदर हमें कुछ फाइबर्स मिलते हैं जिन्हें हम कहते हैं this one is M L F, medial longitudinal fasciculus, और ये इंटरकनेक्ट करता है fourth, six and eighth cranial nerve को, और हमारी आईज और हेड की जो मूवमेंट होती है उसको सिंक्रोनाइज करने में हेल्प करता है। उसके बाद हमारे पास है टेक्टो स्पाइनल ट्रैक्ट और यहाँ पर है rubro spinal tract. Tecto spinal tract superior colliculus से अराइज हो रहा होता है और rubro spinal tract red nucleus से अराइज हो रहा है, इसको हम अभी डिस्कस करेंगे। अच्छा, उसके अलावा यहाँ पर हम मिड के अंदर देखते हैं तो हमें कुछ और, अ, मतलब डेक्यूसेटिंग फाइबर्स नज़र आ रहे हैं। ठीक है, तो ये कौन सी डेक्यूसेशन फाइबर्स हैं? मोस्टली यहाँ पर ये डेक्यूसेशन फाइबर्स होते हैं सुपीरियर सेरिबेलार पेडंकल के। Superior cerebellar peduncle basically fibres होते हैं जो कि MID BRAIN को सेरिबेलम के साथ कनेक्ट कर रहे होते हैं। तो सुपीरियर सेरिबेलार पेडंकल के fibres at the level of inferior colliculus decussate करते हैं, अपोजिटली साइड मूव करते हैं। तो ये एमसीक्यूज भी आता है कि at which level of, uh, midbrain, uh, superior cerebellar peduncle के फाइबर डेक्यूसेट करते हैं, तो इंफीरियर कॉलिकुलस के लेवल पर डेक्यूसेशन होगी। और ये कौन से फाइबर्स होते हैं? बेसिकली सेरिबेलोथैलेमिक फाइबर्स जो सेरिबेलम से अपोजिट साइड ऑफ थैलेमस के पास जा रहे हैं। सेरिबेलो रुब्रल, रुब्रल फाइबर्स जो कि सेरिबेलम से रेड न्यूक्लियस तक जा रहे होते हैं अपोजिट साइड की तरफ। तो इन ये फाइबर्स मोस्टली डेक्यूसेट करते हैं और इनकी डेक्यूसेशन होती है at the level of inferior colliculus. इसके अलावा यहाँ पर हमें और भी लेटरल लेमनिस्कस के अलावा और भी तो लेमनिस्कस प्रेजेंट होते हैं। तो this one is a medial lemniscus जो कि फैसिकुलस ग्रेसिलिस और क्यूनेटस के फाइबर्स डेक्यूसेट करके जो लेमनिस्कस बनाते हैं, मीडियल लेमनिस्कस है। उसके बाद ट्राइजेमिनल लेमनिस्कस जो कि स्पाइनल न्यूक्लियस है ट्राइजेमिनल नर्व का, ये असेंड कर रहा होता है, थैलेमस तक इन्फॉर्मेशन लेकर जा रहा होता है पेन और टेम्परेचर की जो फ्रॉम the face से, तो वो ट्राइजेमिनल लेमनिस्कस। और ट्राइजेमिनल लेमनिस्कस के बाद स्पाइनल लेमनिस्कस, एंटीरियर सिस्टम या हमारे एंटीरियर स्पाइनोथैलेमिक ट्रैक्ट और पोस्टीरियर स्पाइनोथैलेमिक ट्रैक्ट असेंड कर रहे होते हैं as spinal lemniscus. So these are the major features जो कि हमें नज़र आते हैं on the, uh, at the level of inferior. तो अभी हम डिस्कस करेंगे internal features of midbrain at the level of superior colliculus. Inferior colliculus हमने डिस्कस किया। So at the level of superior colliculus सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ग्रे मैटर को कि at the level of superior colliculus हमें कौन से ग्रे मैटर नज़र आते हैं। तो सबसे पहले हम देखें cerebral aqueduct है। cerebral aqueduct के लेटरल साइड्स के ऊपर सेम मीजनसेफेलिक न्यूक्लियस प्रेजेंट है फिफ्थ क्रेनियल नर्व का।
अगर हम cerebral aqueduct से वेंट्रली देखें, एंटीरियर साइड देखें cerebral aqueduct की, तो यहाँ पे ट्रायंगुलर शेप न्यूक्लियस प्रेजेंट है। ये वाले ट्रायंगुलर शेप न्यूक्लियस प्रेजेंट है, ये है ऑक्यूलोमोटर नर्व के न्यूक्लियस। यहाँ से ऑक्यूलोमोटर या थर्ड क्रेनियल नर्व अराइज होती है, रेड न्यूक्लियस के पास जाती है, रेड न्यूक्लियस से गुजर कर सबस्टेंशिया नाइग्रा और सबस्टेंशिया नाइग्रा से वेंट्रली अराइज होती है। So third cranial nerve ventrally arise हो रही है, फोर्थ पोस्टीरियरली अराइज हुई थी, ठीक है। तो ऑक्यूलोमोटर नर्व वेंट्रली अराइज हो रही है। ऑक्यूलोमोटर नर्व के न्यूक्लियस के जस्ट डॉर्सल साइड के ऊपर यहाँ पर दो न्यूक्लियाई और प्रेजेंट होते हैं, जिसे हम कहते हैं Edinger Westphal nucleus. Edinger Westphal nucleus. Edinger Westphal nucleus basically part होता है ऑक्यूलोमोटर नर्व का, और इसे हम कहते हैं, इसे हम एसेसरी ऑक्यूलोमोटर न्यूक्लियस भी कहते हैं। और ये पैरासिम्पैथेटिक पार्ट होता है, पैरासिम्पैथेटिक डिवीजन होता है ऑक्यूलोमोटर नर्व का, और इसके फाइबर्स इनर्वेट कर रहे होते हैं आइज़ को, प्यूपिल को और मोस्टली आइज़ के मसल्स को। सो एडिंगर वेस्टफाल न्यूक्लियस, इसको हम एसेसरी ऑक्यूलोमोटर न्यूक्लियस भी कहते हैं, and is part of oculomotor nerve, जो कि just dorsal to the oculomotor के न्यूक्लियाई के प्रेजेंट होता है। उसके अलावा हमें सुपीरियर कॉलिकुलस यहाँ पर नजर आते हैं, क्योंकि हम at the level of superior colliculus देख रहे हैं, तो मास ऑफ ग्रे मैटर जो कि सुपीरियर कॉलिकुलस है, विजुअल पाथवे से रिलेटेड है, connected to the superior, connected to the lateral geniculate body by superior brachium से, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें जो मोस्टली एफरेंट्स आ रहे होते हैं, एफरेंट फाइबर जो कि इनर्वेट कर रहे होते हैं सुपीरियर, सुपीरियर कॉलिकुलस को, वो मोस्टली फोर प्लेसेस से आ रहे होते हैं। रेटिना, रेटिना से फाइबर्स आ रहे होते हैं एफरेंट्स। इसके बाद हमारे पास इंफीरियर कॉलिकुलस से फाइबर्स आ रहे होते हैं, ठीक। इसके बाद हमारे पास spinal cord से फाइबर्स आ रहे होते हैं, और इसके बाद हमारे पास विजुअल कॉर्टेक्स से, विजुअल कॉर्टेक्स यानी ऑसिपिटल लोब से फाइबर्स आ रहे होते हैं। तो ये फोर प्लेसेस हैं जहाँ से एफरेंट्स आ रहे होते हैं, सुपीरियर कॉलिकुलस के बाद रेटिना से, इंफीरियर कॉलिकुलस, क्योंकि हमारी जो विजुअल पाथवे और ऑडिटरी पाथवे भी दोनों रिलेटेड हैं आपस में, तो इंफीरियर कॉलिकुलस से फाइबर्स भी आ रहे होते हैं, spinal cord से फाइबर्स आ रहे होते हैं और विजुअल कॉर्टेक्स से एफरेंट आ रहे होते हैं सुपीरियर कॉलिकुलस के बाद। और इफ, और इफरेंट्स अराइज होते हैं सुपीरियर कॉलिकुलस से मोस्टली, तो इफरेंट्स को हम कहते हैं tecto spinal tract, tecto spinal and tecto bulbar, ठीक है। टेक्टो स्पाइनल ट्रैक्ट जाकर spinal cord तक जाता है और टेक्टो बल्बर ट्रैक्ट मेड्यूला और pons के अंदर इनर्वेट करता है क्रेनियल नर्व मोटर न्यूक्लियाई के साथ। और ये जो दोनों ट्रैक्ट होते हैं टेक्टो स्पाइनल और टेक्टो बल्बर, हमारी हेड नेक की मूवमेंट्स को कंट्रोल करते हैं। उसके बाद अगर हम देखें तो हमें यहाँ पर जस्ट ये जो सुपीरियर कॉलिकुलस है ये टेक्टम रीजन के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। This one is the tectum और उसके बाद यहाँ tegmentum है। तो सुपीरियर कॉलिकुलस के बिल्कुल एंटीरियर साइड के ऊपर दो शॉर्ट न्यूक्लियाई प्रेजेंट होते हैं, जिन्हें हम कहते हैं pre tectal nucleus, pre Tectal nucleus. Pre tectal nucleus के पास बेसिकली फाइबर्स आ रहे होते हैं ऑप्टिक ट्रैक्ट के, ठीक है। ऑप्टिक ट्रैक्ट के फाइबर्स प्री टेक्टल न्यूक्लियस के पास आते हैं। प्री टेक्टल न्यूक्लियस फाइबर्स भेजता है एडिंगर वेस्टफाल न्यूक्लियस के पास और एडिंगर वेस्टफाल न्यूक्लियस से फाइबर्स ऑक्यूलोमोटर नर्व के पास चले जाते हैं। तो ये एक पाथवे बन जाता है और ये मेजर पाथवे जो कंट्रोल करता है प्यूपिलरी रिफ्लेक्स पाथवे है। इस पाथवे को हम प्यूपिलरी रिफ्लेक्स पाथवे भी कहते हैं और ये कंट्रोल करता है आयरिस, जो हमारा जो प्यूपिल है ये कभी कॉन्ट्रैक्ट कर रहा होता है, कभी डायलेट कर रहा होता है डिफरेंट स्टिमुलाई की वजह से। तो ये it's due to the pre tectal nucleus. Pre tectal nucleus के ऑप्टिक ट्रैक्ट है, ऑप्टिक ट्रैक्ट के बाद फाइबर्स आते हैं प्री टेक्टल न्यूक्लियस के बाद, प्री टेक्टल न्यूक्लियस के बाद एडिंगर वेस्टफाल न्यूक्लियस और एडिंगर वेस्टफाल न्यूक्लियस के बाद ऑक्यूलोमोटर नर्व में चले जाते हैं। तो ये एक पाथवे बन जाता है जो कि कंट्रोल करता है हमारे प्यूपिल की, प्यूपिल, प्यूपिल को, हमारी प्यूपिल डायलेट हो रहा है या कॉन्स्ट्रिक्ट कर रहा है ड्यू टू दिस पाथवे, ठीक है। और ये पाथवे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है in the pupillary reflex pathway. उसके अलावा अगर हम देखें तो हमें यहाँ पर मास ऑफ ग्रे मैटर में यहाँ रेड न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। रेड न्यूक्लियस में बेसिकली हाई वेस्कुलराइजेशन और आयरन की वजह से इसका जो अपीयरेंस होती है वो रेड अपीयरेंस होती है रेड न्यूक्लियस की। और रेड न्यूक्लियस के बाद मोस्टली एफरेंट्स आ रहे होते हैं सेरिब्रल कॉर्टेक्स से, सेरिबेलम से, spinal cord से एफरेंट्स आ रहे होते हैं। और इसके efferent mostly everywhere in the brain जाते हैं, मीन्स के, अ, रेटिकुलर फॉर्मेशन पे भी, कॉर्टेक्स पे भी, spinal cord पे भी, सेरिबेलम पे भी, डिफरेंट प्लेसेस के ऊपर इसके एफरेंट जा रहे होते हैं, तो वो हम याद भी नहीं कर सकते। तो इसके एफरेंट मोस्टली आ रहे होते हैं कॉर्टेक्स से, सेरिबेलम से, spinal cord से। और जो कॉर्टेक्स से फाइबर्स आ रहे होते हैं रुब्रो, इसके रेड न्यूक्लियस के पास मोस्टली कॉर्टेक्स से फाइबर्स आ रहे होते हैं, फिर यहाँ पर सेरिबेलम से फाइबर्स आ रहे होते हैं। तो रेड न्यूक्लियस एक रिले सेंटर होता है, यहाँ पर फाइबर्स आ रहे होते हैं और यहाँ पर इंफॉर्मेशन को रिले करते हैं, एक इंटीग्रेटिंग सेंटर है। और यहाँ से जो फिर यहाँ से फाइबर्स अराइज होते हैं और वो spinal cord तक जा रहे होते हैं रेड न्यूक्लियस से। तो यहाँ पर हम इसको कह सकते हैं cortico rubro spinal tract, cerebello rubro spinal tract, cerebello rubro spinal tract. तो ये एक रेड न्यूक्लियस एक रिले सेंटर होता है जहाँ पर इंफॉर्मेशन आके रिले हो रही होती है। उसके अलावा हम देखें तो यहाँ पर दिस, यहाँ पर मीडियल लेमनिस्कस प्रेजेंट है, ट्राइजेमिनल लेमनिस्कस प्रेजेंट है, उसके बाद हमारे पास स्पाइनल लेमनिस्कस प्रेजेंट है। लेटरल लेमनिस्कस नहीं प्रेजेंट होगा क्योंकि लेटरल लेमनिस्कस एंड कर गया एट the inferior colliculus के ऊपर। और उसके अलावा ठीक है, ये दोनों साइड के ऊपर रेटिकुलर फॉर्मेशन प्रेजेंट है। यहाँ पर हमें दो डेक्यूसेशन नज़र आ रही हैं जो यहाँ पर नहीं थी। यहाँ पर सिर्फ एक डेक्यूसेशन थी superior cerebellar peduncles की, और यहाँ पर दो डेक्यूसेशन हैं। तो यहाँ पर ये जो ये वाली डेक्यूसेशन है थोड़ा थोड़ा सा इसके एंड डॉर्सली, इसको हम कहते हैं डॉर्सल टेगमेंटल डेक्यूसेशन, और ये वाली बिल्कुल एंटीरियर साइड के ऊपर जो डेक्यूसेशन है इसे हम कहते हैं एंटीरियर टेगमेंटल डेक्यूसेशन।
तो बेसिकली यहाँ पर हमें कुछ मिसिंग है। यहाँ पे देखो टेक्टो स्पाइनल और रुब्रो स्पाइनल ट्रैक्ट भी मिसिंग है। तो क्या होता है कि टेक्टो स्पाइनल ट्रैक्ट के फाइबर जो सुपीरियर कॉलिकुलस से अराइज हो रहे होते हैं वो यहाँ पर डेक्यूसेट कर रहे हैं। तो इस डेक्यूसेशन को हम कहते हैं डॉर्सल टेगमेंटल डेक्यूसेशन, जो कि डेक्यूसेशन है ऑफ टेक्टो स्पाइनल ट्रैक्ट। और रुब्रो स्पाइनल ट्रैक्ट के फाइबर्स अराइज करते हैं रेड न्यूक्लियस के साथ, तो रेड न्यूक्लियस से फाइबर्स अराइज हो रहे हैं जो, ठीक है, और जो डेक्यूसेट कर रहे हैं इस लेवल के ऊपर उससे हम कहते हैं एंटीरियर टेगमेंटल डेक्यूसेशन। तो ये दो डेक्यूसेशन होती हैं जो प्रेजेंट होती हैं at the level of superior colliculus. और हमने बाकी हम डिस्कस कर चुके हैं सबस्टेंशिया नाइग्रा और क्रस सेरिब्राई सेम होते हैं at every level of mid brain के ऊपर। So these all are the features which we discussed about in the mid brain. तो हम midbrain के अंदर डिस्कस कर चुके हैं सारे फीचर्स। Thank you.